नमस्कार मित्रो आज मैं फिर से आपको एक मंत्र लेके आई हूँ जिसको जपने से माता आपका कल्यान करेगी और उत्तम संपत्ति आपको माता प्रदान करेगी रूप देगी जय देगी यस देगी और काम क्रोध को दूर भगाएगी इस मंत्र को ध्यान से सुनें और मंत्र इस प्रकार है बिदेही दुशताम नासम बिदेही बल मुच्च कई रूपम देही जयम देही यसो देही दिशो जही मंत्र एक वार फिर से सुन लें बिदेही दुशताम नासम बिदेही बल मुच्च कई रूपम देही जयम देही यसो देही दिशो जही इसका अर्थ है हे माता मेरा तुम कल्यान करो और मुझे उत्तम संपत्ती प्रदान करो रूप दो, जय दो, यस दो और काम क्रोध आदी सत्रों का नास करो इस प्रकार इसका अर्थ है और आप एक पैन का अगज उठाईए और इस मंत्र को लिख लीजिए और इसको रोज सुबह ना दोकर घीका दिया जला लें और इसको 108 बार जपें आप देखना आपको इसको जपने से इतना धनाएगा कि आप समाल नहीं पाऊगे और इतनी धनकी ब्रद्धी होगी आपकी जिसकी नौकरी नी लगी है उसकी नौकरी लग जाएगी जिसके पास धंदा नहीं है उसका धंदा चल जाएगा जिसकी दुकान नी चल रही उसकी दुकान चल जाएगी और इस मंतर की महिमा मैं आपको क्या बताऊँ ये माता का मंतर है, ये कभी भी निस्फल नहीं होता है, एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप मंतर जपें, एक माता लक्षमी की तस्विर जरूर लगा लें, उनके हाज से धनकी बरसा होती हुई, इस प्रकार का चित्र बजार से ले आएं, या तस्विर ले आएं, और साम तो कुछ मिश्टान बता से बगेरा का माता का भोग भी लगा दें एक बार लश्मी माता प्रिशन हो जाएंगी तो आपकी देखना जोली भर देंगी आपकी इतना जोली भरेंगी कि आपकी जोली छोटी पड़ जाएगी वो एक भजन है मेरी जोली छोटी पड़ गई रहे वो बिलकुल सत्ते भजन है अगर माता एक बार प्रिशन हो जाए तो आपकी जोली छोटी पड़ जाएगी इतना माता आपको धन देगी आप देखना आपके धन से चारों कौने भर जाएंगे और आपके रिष्टेदार नातेदार भी आपसे धन मांगने लगेंगे इतना धन आएगा आप इस मंत्र को जपें और कोई इसमें संदे नहीं करें और कोई समस्चा हो तो मुझे कमेंट में बताएं आपकी मैं हर जान करने की कोशिस करूंगी और मुझे आग्या दें नमस्कार जैमाता की